Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है free of cost quality education from class K to class twelfth. जी हाँ, सही सुना आपने, किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की कराई जाती है आपको कंप्लीट एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड। तो करना क्या है, आपको यूट्यूब चैनल पर जाना है एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब, जहाँ पर आपको cbse बोर्ड से लेकर अदर स्टेट बोर्ड जैसे कि UP board, MP board, Bihar board जैसे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। यहाँ तक कि आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी यहाँ पर सॉल्व कराए जाते हैं। ई बुक्स एंड E-Notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम है हशमीत कौर एंड मैं हूँ आपकी मैथ्स फैकल्टी। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ेंगे chapter 9 जिसका नाम क्या है, perimeter and area, उसकी exercise 9.2। exercise 9.2 हम ऑलरेडी स्टार्ट कर चुके हैं, जिसमें हमने पार्ट वन में question first to question six solve किए थे एंड उसके बाद पार्ट सेकंड में question seven to question twelve solve किए थे एंड अब इस वीडियो में हम करेंगे question thirteen to question seventeen solve. ठीक है, अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो स्टार्टिंग से आपको वो वीडियोस देखनी है, हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करना है एंड वो वीडियो अच्छी लगे तो आपको क्या करना है, उस वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है एंड then फिर आना है इस वीडियो पर। ठीक है, <clears throat> तो क्वेश्चन थर्टीन क्या बोल रहा है हमसे, a circular flower bed is surrounded by a path four metre wide. मतलब आप यहाँ पे फिगर देख सकते हो, यहाँ पर क्या बोला गया, circular flower bed is surrounded by a path. ये सर्कुलर फ्लावर बेड है जो कि एक पाथ से सराउंडेड है। ये क्या है, ये पाथ है, ठीक है, जो कि फोर मीटर वाइड है। फोर मीटर वाइड है मतलब, फोर मीटर वाइड है मतलब ये जो है यहाँ पर आपको जो ये दिख रहा है डिस्टेंस, ये कितना है, फोर मीटर का है। ठीक है, इस पाथ का जो डिस्टेंस है वो कितना है, फोर मीटर का है। The diameter of the flower bed is sixty six metre. बोला जा रहा है कि जो डायामीटर है, जो आपको यहाँ पे दिख रहा है डायामीटर, वो कितना है, सिक्सटी सिक्स मीटर है। ठीक है, what is the area of the path, हमसे क्या पूछा जा रहा है कि हमें फाइंड आउट करना है कि ये जो पाथ है ना उसका एरिया क्या होगा। ठीक है, इतना आ गया समझ में। तो सबसे पहले हमें जो फाइंड आउट करना है वो क्या है, पाथ का एरिया। ठीक है, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, आपको दिख रहा होगा ये पूरा सर्कल जो बना हुआ है, हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये पूरा सर्कल का हम एरिया फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, आया समझ में। उसमें से हम क्या करेंगे, उसमें से हम ये जो छोटा वाला सर्कल है उसका भी एरिया निकालेंगे एंड दोनों को माइनस कर देंगे। इस पूरे एरिया में से जो बड़ा वाला सर्कल है उसमें से इस छोटे सर्कल का एरिया हम माइनस कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें ये जो पाथ का एरिया है ये मिल जाएगा। ठीक है, आया समझ में। ये पूरा जो पाथ का एरिया है वो हमें यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, आ गया समझ में। तो करते हैं क्वेश्चन को स्टार्ट।
<clears throat> तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर हमें इंफॉर्मेशन क्या दे के रखी हुई है, सबसे पहली इंफॉर्मेशन हमें दे के रखी हुई है diameter of the flower bed. ये डायामीटर आपको दिख रहा है कितना दे के रखा है, 66 मीटर, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे diameter of the diameter of the flower bed कितना है, 66 मीटर, ठीक है। और हमें क्या करना है, जैसे कि मैंने आपको बताया हमें फाइंड आउट करना है एरिया। तो एरिया में क्या चाहिए रहता है, हमें रेडियस चाहिए रहता है। तो सबसे पहले हम फाइंड आउट करेंगे रेडियस। क्या फाइंड आउट करेंगे, रेडियस, जिसका फॉर्मूला क्या है, डायमीटर डिवाइडेड बाय 2, ठीक है। एंड डायामीटर कितना है, 66 मीटर। तो डायमीटर डिवाइडेड बाय 2 करेंगे, मतलब 66 डिवाइडेड बाय 2 करेंगे तो आंसर क्या आएगा, आंसर हमारा आ जाएगा 33 मीटर, ठीक है। इतना आया समझ में। अब हमारे पास आ चुकी है रेडियस। अब हम क्या कर सकते हैं, हम एरिया फाइंड आउट कर सकते हैं। हम क्या कर सकते हैं, Area of the flower bed हम फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। Area of the flower bed क्या है, area of the inner circle भी बोल सकते हैं। ब्रैकेट में हम लिख देते हैं यहाँ पे जो इनर सर्कल है, ठीक है, उसका हम क्या कर रहे हैं, एरिया फाइंड आउट कर रहे हैं। फॉर्मूला क्या रहता है, पाई आर स्क्वायर. पाई की वैल्यू क्या लेनी है, यहाँ पर दे के रखी हुई है 3.14, हम वो ले लेंगे। रेडियस जस्ट अभी हमने निकाली 33, मल्टीप्लाई बाय क्या कर देंगे, 33 कर देंगे, ठीक है। आया समझ में। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले हम डेसिमल रिमूव करेंगे, 314 डेसिमल रिमूव करेंगे, डेसिमल के बाद दो डिजिट हैं, दो जीरो डिनोमिनेटर में लग जाएंगे एंड यहाँ पे 1 आ जाएगा, ठीक है। मल्टीप्लाई बाय 33 मल्टीप्लाई बाय 33, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब हमें मल्टीप्लाई करना है। सबसे पहले क्या करेंगे, 314 को 33 से मल्टीप्लाई कर देंगे, या फिर क्या कर सकते हैं, 33 मल्टीप्लाई बाय 33 पहले कर लेते हैं, ठीक है। 33 को 33 से मल्टीप्लाई करेंगे, आंसर क्या आएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, सेम हेयर थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड प्लस कर देंगे, यहाँ पे 9 आएगा, nine plus nine eighteen, one carry यहाँ पे वन प्लस नाइन टेन, तो क्या आंसर आ रहा है, 1089 हमारा आंसर आ रहा है। अब हमें क्या करना है, 1089 को 314 से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। 1089 मल्टीप्लाई बाय 314, ठीक है। मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आंसर आएगा, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, थ्री कैरी यहाँ पे, फोर एट ज़ा कितना होता है thirty two, thirty two plus three कर देंगे तो क्या आएगा आंसर थर्टी फाइव, थ्री कैरी यहाँ पे। देन उसके बाद फोर जीरो ज़ा जीरो एंड जीरो प्लस थ्री कर देंगे तो यहाँ पर आंसर आएगा थ्री एंड फोर वन ज़ा फोर, ठीक है। क्रॉस का साइन आएगा। अब वन से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे नाइन, यहाँ पे एट, यहाँ पे जीरो एंड यहाँ पे वन आ जाएगा।
फिर दो बार और क्रॉस कर देंगे, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, सेवन यहाँ पे आएगा, टू कैरी यहाँ पे चली जाएगी। देन थ्री एट ज़ा कितना होता है twenty four, twenty four plus two कितना हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, सिक्स यहाँ पे आएगा, टू कैरी यहाँ पे चली जाएगी। देन थ्री ज़ीरो ज़ा zero and zero plus two कर देंगे तो यहाँ पे टू आएगा एंड देन उसके बाद थ्री वन ज़ा थ्री आ जाएगा यहाँ पे। अब हमें क्या कर देना है, ऐड कर देना है। यहाँ पे सिक्स आएगा, फाइव प्लस नाइन फोर्टीन, फोर यहाँ पे वन कैरी यहाँ पे, one plus three four, four plus eight twelve and twelve plus seven करेंगे तो क्या आएगा आंसर नाइनटीन आ जाएगा। वन कैरी यहाँ पे one plus four five, five plus zero five and five plus six कितना होगा इलेवन, वन कैरी यहाँ पे one plus one two, two plus two four and यहाँ पे थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो आंसर क्या आ रहा है three four one nine four six. तो यहाँ पर हम लिख देंगे three four one nine four six and divided by क्या है, डिवाइडेड बाय है हंड्रेड, ठीक है। अब हमें क्या दिख रहा है, डिनोमिनेटर में हंड्रेड है, दो जीरो है उसमें। अब न्यूमरेटर में एंड से काउंट करते हुए दो डिजिट के पहले क्या लग जाएगा, डेसिमल लग जाएगा, मतलब three four one nine point four six and साथ में क्या लग जाएगा, मीटर स्क्वायर लग जाएगा, ठीक है। इतना आया समझ में। तो area of the flower bed जिसे हमने area of the inner circle माना है वो क्या निकल के आया है, three four one nine point four six metre square, ठीक है। इतना आ गया समझ में। अब हम क्या करेंगे, अब हम area of the outer circle निकाल लेंगे, मतलब ये जो बाहर वाला सर्कल है उसका एरिया निकाल लेंगे। लेकिन उससे भी पहले हमें रेडियस पता होना ज़रूरी है कि ये जो बाहर वाला सर्कल है उसकी रेडियस क्या है। तो सबसे पहले अगर आप ध्यान से देखें आपको पता होगा यहाँ से लेकर यहाँ तक जो इनर सर्कल है उसकी रेडियस कितनी है, जस्ट अभी निकाली 33 मीटर, ठीक है। एंड साथ ही में हमें पता है ये जो पाथ है वो कितना है, 4 मीटर वाइड है। तो जब हम 33 प्लस 4 मीटर कर देंगे तो ये पूरा रेडियस आ जाएगा आउटर सर्कल का, बिल्कुल आ जाएगा। तो अब हम ऐसे ही निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं radius of the outer circle. तो radius of the outer circle कितना आएगा, जब हम 33 मीटर प्लस 4 मीटर कर देंगे तो आंसर क्या आ रहा है, 37 मीटर आ रहा है, ठीक है। इतना आया समझ में। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, area of the outer circle find out करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे area of the outer circle, ठीक है। फॉर्मूला क्या रहेगा, फॉर्मूला रहेगा पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो पाई की वैल्यू क्या लेनी है, 3.14 मल्टीप्लाई बाय रेडियस कितनी निकाली है, जस्ट अभी निकाली है 37, मल्टीप्लाई बाय 37 कर देंगे, ठीक है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, डेसिमल रिमूव करेंगे। तो डेसिमल रिमूव करेंगे, यहाँ पर 314 आएगा, डेसिमल के बाद दो डिजिट्स हैं तो यहाँ पर दो जीरो एंड यहाँ पे वन आ जाएगा, मल्टीप्लाई बाय यहाँ पे 37 एंड यहाँ पर भी क्या है 37 है, ठीक है।
इतना आया समझ में। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, thirty seven multiply by thirty seven कर लेंगे, ठीक है। थर्टी सेवन को हम थर्टी सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आएगा, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, फोर कैरी यहाँ पे, सेवन थ्री ज़ा twenty one, twenty one plus four करेंगे ट्वेंटी फाइव आएगा। देन क्रॉस का साइन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, वन कैरी यहाँ पे, सॉरी वन यहाँ पे एंड टू कैरी यहाँ पे, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन प्लस टू कितना हो जाएगा, नाइन प्लस टू इलेवन। ऐड कर देंगे यहाँ पर नाइन, यहाँ पर सिक्स, यहाँ पर थ्री एंड यहाँ पर वन। आंसर क्या आ रहा है, वन थ्री सिक्स नाइन आ रहा है। मतलब जब हमने थर्टी सेवन को थर्टी सेवन से मल्टीप्लाई किया वन थ्री सिक्स नाइन हमारा आंसर आ रहा है। अब हम क्या करेंगे, थ्री वन फोर को इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। वन थ्री सिक्स नाइन को हम क्या कर रहे हैं, थ्री वन फोर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो आंसर क्या आ रहा है, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, सिक्स यहाँ पे, थ्री कैरी यहाँ पे, ठीक है। फोर सिक्स ज़ा कितना हो जाएगा twenty four and twenty four plus three कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, सेवन यहाँ पे, टू कैरी यहाँ पे, देन फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस टू कितना होगा, ट्वेल्व प्लस टू हो जाएगा फोर्टीन, फोर यहाँ पे, वन कैरी यहाँ पे, फोर वन ज़ा फोर प्लस वन फाइव हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्रॉस का साइन, वन से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे थ्री आए, यहाँ पे नाइन आएगा, यहाँ पे नाइन आएगा एंड यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे थ्री एंड यहाँ पे वन, ठीक है। फिर डबल क्रॉस लग जाएगा एंड थ्री नाइन से कितना होता है ट्वेंटी सेवन, सेवन यहाँ पे, टू कैरी यहाँ पे। देन उसके बाद थ्री सिक्स कितना होता है, थ्री सिक्स एटीन होता है, एटीन प्लस टू करेंगे तो कितना होगा ट्वेंटी, जीरो यहाँ पे, टू कैरी यहाँ पे। देन उसके बाद थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन प्लस टू टेन इलेवन हो जाएगा, वन यहाँ पे एंड वन कैरी यहाँ पे, थ्री वन ज़ा थ्री प्लस वन फोर हो जाएगा, यहाँ पे फोर लिख देंगे। अब हम कर देंगे ऐड, यहाँ पर सिक्स आएगा, सेवन प्लस नाइन सिक्सटीन, सिक्स यहाँ पे, वन कैरी यहाँ पे, one plus four five, five plus six eleven, eleven plus seven हो जाएगा, तो आंसर क्या आएगा एटीन, ठीक है। वन कैरी यहाँ पे चली गई, one plus five six, six plus three nine, nine plus zero nine होगा एंड यहाँ पर टू एंड यहाँ पर फोर। तो आंसर क्या आ रहा है हमारा, आंसर आ रहा है four two nine eight six six. क्या आ रहा है आंसर, आंसर क्या आ रहा है हमारा फोर, आंसर हमारा आ रहा है यहाँ पे four two nine eight six six, ठीक है। एंड डिवाइडेड बाय क्या करना है हमें, डिवाइडेड बाय हंड्रेड करना है, ठीक है। इतना आया समझ में, जल्दी से बताइए इतना समझ में आया। अब हम क्या करेंगे, फ्रैक्शन में दे के रखा है डेसिमल में कन्वर्ट कर देंगे। तो हमें दिख रहा है डिनोमिनेटर में दो ज़ीरो है, तो अब हम क्या करेंगे, न्यूमरेटर में एंड से काउंट करते हुए दो डिजिट के आगे क्या लग जाएगा, डेसिमल लग जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आएगा, four two nine eight point six six metre square. तो यहाँ पर area of the outer circle क्या निकल के आ रहा है, four two nine eight point six six metre square, ठीक है। अब हमने क्या किया, area of the inner circle भी फाइंड आउट कर लिया है, area of the outer circle भी फाइंड आउट कर लिया है। अब हम क्या कर सकते हैं, एरिया ऑफ दिस पाथ बता सकते हैं। कैसे, Area of the outer circle में से हम क्या कर देंगे, area of the inner circle को हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है। इतना आया समझ में? तो अभी आपको क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करके बताना है क्या आंसर आएगा आपका। आ गया आपका आंसर? तो क्या है आंसर? सबसे पहले हमें करना क्या है, एरिया ऑफ दिस पाथ निकालना है। यहाँ पर हम लिख देंगे एरिया ऑफ दिस पाथ, ठीक है। एरिया ऑफ दिस पाथ निकालने के लिए क्या करना होगा, जैसे कि मैंने आपको बताया आउटर सर्कल में से, आउटर सर्कल के एरिया में से हमें इनर सर्कल का एरिया सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है। तो आउटर सर्कल का एरिया क्या आया है, 4298.66 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। माइनस हम कर देंगे इनर सर्कल के एरिया को, जो कि क्या है, 3419.46, यहाँ पे मीटर स्क्वायर है, यहाँ पर मीटर स्क्वायर लग जाएगा माइनस, एंड यहाँ पे भी मीटर स्क्वायर लग जाएगा, ठीक है। तो जब हम माइनस करेंगे आंसर क्या आएगा, माइनस करेंगे तो सिक्स में से सिक्स जाएगा जीरो आएगा, सिक्स में से फोर जाएगा देन टू आएगा, डेसिमल लग जाएगा, एट में से नाइन नहीं जा सकता, कैरी लेंगे, एटीन में से नाइन जाएगा तो यहाँ पर नाइन होगा, ठीक है। यहाँ पर एट बचेगा, एट में से वन जाएगा, सेवन आएगा यहाँ पे, एंड देन फिर उसके बाद टू में से फोर नहीं जा सकता, हम कैरी लेंगे, ट्वेल्व में से फोर जाएगा तो यहाँ पर एट बचेगा, यहाँ पर थ्री बचेगा, थ्री में से थ्री जाएगा तो जीरो आएगा। मतलब बेसिकली हमारा आंसर क्या आ रहा है, eight seventy nine point two zero metre square, ठीक है। आया समझ में? मतलब एरिया ऑफ दिस पाथ क्या निकल के आ रहा है, eight seventy nine point two zero metre square, ठीक है। आ गया समझ में? आया है तो जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन? अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, question 14, a circular flower garden has an area of 314 metre square. A sprinkler, a sprinkler at the at the centre of the garden can cover an area that has a radius of 12 meter. Will the sprinkler water the entire garden? हमसे क्या बोला जा रहा है कि एक सर्कुलर फ्लावर गार्डन है, ठीक है, एक सर्कुलर क्या बना हुआ है, फ्लावर गार्डन बना हुआ है, जिसका एरिया कितना है, 314 मीटर स्क्वायर, ठीक है। साथ में बोला जा रहा है यह sprinkler at the end of the garden, मतलब एक स्प्रिंकलर है वो गार्डन के सेंटर पर लगा हुआ है, at the centre of the garden. इस सेंटर पर क्या लगा हुआ है, ये जो गार्डन है उसके सेंटर पर एक स्प्रिंकलर लगा हुआ है जिसमें से क्या निकल रहा है, पानी निकल रहा है, ठीक है। आया समझ में? तो ऐसे स्प्रिंकलर है जिसमें से क्या निकल रहा है, पानी निकल रहा है, ठीक है। आया समझ में? At the centre of the garden and can cover an area that has a radius of 12 metre. और बोल रहा है कि ये जो स्प्रिंकलर है ना वो कितनी दूर तक पानी दे सकता है, उतने दूर तक पानी दे सकता है, उतने एरिए में उतने दूर तक पानी दे सकता है जिसका रेडियस क्या हो, 12 मीटर हो, ठीक है। इतना आया समझ में? Will the sprinkler water the entire garden? तो हमसे पूछा जा रहा है ये जो पूरा गार्डन हमें दिख रहा है क्या स्प्रिंकलर पूरे गार्डन को पानी दे सकता है क्या, ये हमसे पूछा जा रहा है, ठीक है। सबसे पहले तो हमें क्या दे के रखा हुआ है, एरिया दे के रखा हुआ है गार्डन का, क्या है, 314 मीटर स्क्वायर है, ठीक है। उसके बाद साथ में ये बोला जा रहा है कि जो स्प्रिंकलर है ना वो कितनी दूर तक पानी दे सकता है, उसमें सिर्फ एक इंफॉर्मेशन दे के रखी है कि रेडियस जो है वो 12 मीटर होगा, ठीक है। आया समझ में? तो हमें क्या करना होगा, हमें तो सबसे पहले निकालना होगा एरिया कि कितने एरिया में स्प्रिंकलर पानी दे सकता है, ठीक है। आया समझ में? तो यहाँ पर सबसे पहली इंफॉर्मेशन दे के रखी है, सबसे पहली इंफॉर्मेशन यहाँ पे दे के रखी हुई है, area of the area of the circular flower garden. क्या एरिया दे के रखा है, 314 मीटर स्क्वायर, ठीक है। इतना आया समझ में। साथ में क्या इंफॉर्मेशन दे के रखी है कि a sprinkler at the centre of the garden can cover an area that has a radius of 12 metre, ठीक है। कितना कवर कर सकता है, कितने दूर तक पानी दे सकता है, उतने एरिया में पानी दे सकता है जिसका रेडियस कितना हो, 12 मीटर हो, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे रेडियस कितना दे के रखा है, radius of an area, radius of an area that that the sprinkler that the sprinkler can cover, ठीक है। कितना रेडियस दे के रखा हुआ है, रेडियस हमें दे के रखा हुआ है 12 मीटर। यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, यहाँ पर हम लिख देंगे 12 मीटर, ठीक है। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, अब हमें फाइंड आउट कर लेना है एरिया, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे area that the sprinkler can cover, तो उसके लिए क्या करना होगा, रेडियस दे के रखी है तो ऑफकोर्स यही होगा कि पाई आर स्क्वायर का हम क्या लगा देंगे, फॉर्मूला लगा देंगे, ठीक है। रेडियस दे के रखी है एंड एरिया की बात हो रही है एंड सर्कुलर फ्लावर गार्डन की बात हो रही है, तो एरिया ऑफ अ सर्कल का फॉर्मूला लग जाएगा जो कि क्या है, पाई आर स्क्वायर, ठीक है। पाई की वैल्यू यहाँ पे बोला जा रहा है three one three point one four लेनी है तो हम वो ले लेंगे। रेडियस कितनी है, रेडियस ट्वेल्व है तो यहाँ पर ट्वेल्व आ जाएगा, मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व कर देंगे, ठीक है। इतना आया समझ में। अब हम क्या करेंगे, डेसिमल रिमूव कर देंगे, थ्री वन फोर डेसिमल रिमूव करेंगे तो डिनोमिनेटर में दो ज़ीरो आ जाएंगे क्योंकि डेसिमल के बाद कितनी डिजिट्स हैं, दो डिजिट्स हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, multiply by twelve, multiply by twelve. अब हमें क्या करना है, सॉल्व कर देना है। ट्वेल्व मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व करेंगे सबसे पहले तो आंसर क्या आएगा, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू एंड यहाँ पे क्रॉस का साइन, वन टू ज़ा टू, वन वन ज़ा वन, तो आंसर आ रहा है वन फोर्टी फोर। अब हम क्या करेंगे, वन फोर्टी फोर को थ्री वन फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। थ्री वन फोर से वन फोर्टी फोर को हम क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, वन कैरी यहाँ पे, फोर वन ज़ा फोर प्लस वन फाइव आएगा, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्रॉस का साइन सेम यही आंसर आएगा क्योंकि फोर को दोबारा हम थ्री वन फोर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर सिक्स, यहाँ पर फाइव, यहाँ पर टू, यहाँ पर वन, दो बार क्रॉस आ जाएगा। अब वन फोर ज़ा फोर, वन वन ज़ा वन, वन थ्री ज़ा थ्री, ठीक है। अब हम कर देंगे ऐड, यहाँ पर सिक्स आएगा, five plus six eleven, one carry यहाँ पे, वन प्लस टू थ्री होता है, थ्री प्लस फाइव एट हो जाएगा एंड एट प्लस फोर ट्वेल्व हो जाएगा, टू यहाँ पे, वन कैरी यहाँ पे, one plus one two, two plus two कितना होगा फोर, फोर प्लस वन फाइव हो जाएगा एंड वन प्लस थ्री फोर, ठीक है। तो आंसर क्या आ रहा है, फोर फाइव टू वन सिक्स, तो यहाँ पर हम लिख देंगे four five two one six and divided by क्या है, डिवाइडेड बाय हंड्रेड है। अब हम क्या करेंगे, डेसिमल में कन्वर्ट कर देंगे, डिनोमिनेटर में दो ज़ीरो दिख रहे हैं तो हम न्यूमरेटर में एंड से काउंट करते हुए दो डिजिट के पहले डेसिमल लगा देंगे, ठीक है। तो four five two point one six and साथ में क्या आ जाएगा, मीटर की बात चल रही है, मीटर स्क्वायर, ठीक है। इतना आ गया समझ में। तो हमें इससे क्या समझ में आ रहा है कि कितना एरिया स्प्रिंकलर कवर कर सकता है, कितना एरिया स्प्रिंकलर कवर कर सकता है, तो यहाँ पर दे के रखा है four five two point one six metre square, ठीक है। एंड गार्डन का एरिया क्या था, जो सर्कुलर गार्डन था उसका एरिया था थ्री वन फोर मीटर स्क्वायर, ठीक है। और हमसे पूछा जा रहा है will the sprinkler water the entire garden, क्या जो स्प्रिंकलर है वो पूरे एंटायर गार्डन को, पूरे ये जो सर्कुलर गार्डन है उसको पानी दे सकता है क्या? तो बिल्कुल दे सकता है, क्योंकि फ्लावर गार्डन जो है उसका एरिया 314 मीटर स्क्वायर है। एंड स्प्रिंकलर की कैपेसिटी कितनी है कि वो कितनी दूर तक पानी दे सकता है, कितने एरिया तक, 452.16 मीटर स्क्वायर। तो 314 तो उससे भी कम है, तो वो वहाँ तक तो पहुँच ही जाएगा आराम से, एंड उससे भी ज़्यादा दे सकता है 452.16 मीटर स्क्वायर। इसका मतलब क्या है, यहाँ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? Yes, the sprinkler, the sprinkler will water the entire garden. ठीक है, जो स्प्रिंकलर है वो पूरे गार्डन को क्या कर सकता है, वाटर दे सकता है। ठीक है, इतना आ गया समझ में आया है तो जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन? अब नेक्स्ट क्या देके रखा है क्वेश्चन 15। क्वेश्चन 15 हमसे क्या बोल रहा है, find the circumference of the inner and the outer circle shown in the adjoining figure. मतलब यहाँ पे क्या देके रखा है, एक तो हमें इनर सर्कल दे के रखा है और एक आउटर सर्कल दे के रखा है, दोनों का हमें क्या निकालना है, सरकमफेरेंस निकालना है। ठीक है, तो अगर हम सबसे पहले बात करें इनर सर्कल की, ठीक है, सबसे पहले अगर हम बात करें इनर सर्कल की तो हमें क्या चाहिए रहेगा, सरकमफेरेंस निकालने के लिए रेडियस। लेकिन यहाँ पे क्या दे के रखा है, यहाँ पे हमें आउटर सर्कल का रेडियस दे के रखा है एंड हमें बोला गया है कि ये जो पाथ है, ये जो इतना पाथ है, मतलब यहाँ का भी होगा 10 मीटर, इफ यहाँ का पाथ 10 मीटर है तो सेम ही तो है पूरा पाथ। ठीक है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक भी 10 मीटर होगा, यहाँ से लेके यहाँ तक भी 10 मीटर होगा एंड यहाँ से लेके यहाँ तक क्या है 19 मीटर। तो जब हम इस पूरे में से इतने को माइनस कर देंगे तो इतना पूरा हमें पता चल जाएगी, इतने पूरे की लेंथ, मतलब इतनी लेंथ पता चल जाएगी हमें, पता चलेगी कि नहीं, कहाँ से लेके कहाँ तक की लेंथ पता चल जाएगी, यहाँ से लेके यहाँ तक की लेंथ पता चल जाएगी। मतलब जो रेडियस है इनर सर्कल का वो हमें पता चल जाएगा। कैसे, जब हम पूरे में से इतने को माइनस कर देंगे। ठीक है, इस पूरे रेडियस में से इतने पाथ को हम माइनस कर देंगे तो हमारे पास इनर सर्कल का क्या आ जाएगा, रेडियस आ जाएगा। ठीक है, आया समझ में? तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं, सबसे पहले, सबसे पहले यहाँ पर लिख लेते हैं हम radius of the inner circle कैसे आएगा? जस्ट अभी मैंने आपको बताया 19 मीटर में से हम क्या करेंगे, 10 मीटर को माइनस कर देंगे तो आंसर क्या आएगा, 9 मीटर आएगा, ठीक है। फिर हमें क्या फाइंड आउट करना है, सरकमफेरेंस फाइंड आउट करना है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे circumference of the inner circle क्या आ जाएगा यहाँ पे टू पाई आर, ठीक है। पाई की वैल्यू बोली गई है कि हमें 3.14 लेनी है तो हम वही लेंगे, two multiply by three point one four multiply by radius कितना है, रेडियस यहाँ पे 9 दे के रखा है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम डेसिमल को फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर देंगे, मतलब डेसिमल रिमूव कर देंगे। 314 हटाया, 314 यहाँ पे लिखा एंड डेसिमल हटाया, एंड डेसिमल के बाद दो डिजिट्स हैं तो डिनोमिनेटर में दो जीरो आएंगे, यहाँ पे 1 एंड यहाँ पे 9, ठीक है। इतना आया समझ में। अब हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। टू नाइन ज़ा हमें पता है कितना होता है 18, एंड 18 को हम क्या करेंगे 314 से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। एट फोर ज़ा थर्टी टू, थ्री कैरी यहाँ पे, एट वन ज़ा eight plus three eleven, one carry यहाँ पे, एट थ्री ज़ा twenty four, twenty four plus one twenty five, यहाँ पे क्रॉस का साइन, वन फोर ज़ा फोर, वन वन ज़ा वन, वन थ्री ज़ा थ्री, ऐड कर देंगे, यहाँ पर 2 आएगा, यहाँ पे 5 आएगा, five plus one six and two plus three five. तो आंसर क्या आ रहा है, 5652 हमारा आंसर आ रहा है। यहाँ पर क्या आया answer, 5652 divided by 100, ठीक है। आ गया समझ में। अब हम क्या करेंगे, डेसिमल में कन्वर्ट कर देंगे। यहाँ पर हमें दिख रहा है दो ज़ीरो, तो एंड से काउंट करते हुए न्यूमरेटर में हम दो डिजिट के पहले क्या लगा देंगे, डेसिमल लगा देंगे, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा यहाँ पे, फाइव सिक्स डेसिमल फाइव टू, ठीक है। एंड मीटर चल रहा है यहाँ पे, तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, मीटर स्क्वायर लिख देंगे। इसका मतलब क्या है, a circumference of the inner circle कितना आया है, circumference of the inner circle आया है 56.52 मीटर स्क्वायर, ठीक है। इतना आ गया समझ में। अब हमें क्या करना है, अब हमें circumference of the outer circle भी फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिख देंगे यहाँ पे radius of the outer circle, radius of the outer circle कितना दे के रखा हुआ है रेडियस, यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है, 19 मीटर। तो हमें फाइंड आउट क्या करना है, हमें फाइंड आउट करना है circumference of of the outer circle. Formula क्या रहेगा? सेम वही फॉर्मूला रहेगा, टू पाई आर, ठीक है। अब हम वैल्यू पुट कर देंगे, two multiply by three point one four multiply by radius कितना है, नाइनटीन है, यहाँ पर हमने नाइनटीन लिख दिया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, डेसिमल रिमूव करेंगे, मतलब two multiply by three one four, decimal remove किया, डेसिमल के बाद दो डिजिट्स हैं, यहाँ पर दो जीरो आएंगे, यहाँ पे वन मल्टीप्लाई बाय नाइनटीन, ठीक है। सबसे पहले नाइनटीन मल्टीप्लाई बाय टू करेंगे तो क्या आएगा आंसर, थर्टी एट आएगा। तो थ्री वन फोर को हम थर्टी एट से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। एट फोर ज़ा थर्टी टू होता है, टू यहाँ पे, थ्री यहाँ पे, एट वन ज़ा एट प्लस थ्री इलेवन हो जाएगा, वन कैरी यहाँ पे, एट थ्री ज़ा कितना होगा, एट थ्री ज़ा हो जाएगा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर प्लस one कितना होगा ट्वेंटी फाइव, क्रॉस का साइन आएगा, देन उसके बाद थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, टू यहाँ पे, वन कैरी यहाँ पे, एंड देन उसके बाद थ्री वन ज़ा थ्री प्लस वन फोर आ जाएगा यहाँ पे, थ्री थ्री ज़ा नाइन, ऐड कर देंगे तो आंसर क्या आएगा, यहाँ पे टू, यहाँ पे three, five plus four nine and nine plus two eleven. तो आंसर क्या आ रहा है हमारा one one nine three two divided by क्या आएगा, डिवाइडेड बाय हंड्रेड, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, डेसिमल में कन्वर्ट कर देंगे। हमें दिख रहा है डिनोमिनेटर में दो ज़ीरो हैं। अब हम क्या करेंगे, एंड से काउंट करते हुए दो डिजिट के आगे लग जाएगा डेसिमल, एंड यहाँ पर क्या है one one nine point three zero answer आ जाएगा, साथ में लग जाएगा मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो आंसर क्या आ रहा है, circumference of the outer circle आ रहा है one one nine point three two metre square, ठीक है। इतना आ गया समझ में आया है तो आप जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए। कर लिया आपने नोट डाउन? अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन सिक्सटीन। क्वेश्चन सिक्सटीन हमसे क्या बोल रहा है, how many times a wheel of radius twenty eight centimetre must rotate to go three fifty two metre. हमसे बोला जा रहा है कि एक व्हील है वो कितने टाइम्स रोटेट करेगा थ्री फिफ्टी टू मीटर चलने के लिए। मतलब एक व्हील है, सर्कुलर शेप का एक व्हील है, ठीक है, एंड वो इस पाथ पर चल रहा है, ठीक है। ये जो पाथ है, ये जो पाथ है वो थ्री फिफ्टी टू मीटर का है, ठीक है। मतलब ये जो एंडिंग यहाँ तक होगी, होगी ना, मतलब ये जो डिस्टेंस है यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो क्या है, वो थ्री फिफ्टी टू मीटर है। तो बोला जा रहा है कि ये जो व्हील है वो कितने सर्कल्स, कितने रोटेट्स लेगा, कितने टाइम्स वो रोटेट करेगा यहाँ तक पहुँचने के लिए, मतलब थ्री फिफ्टी टू मीटर आगे पहुँचने के लिए, ठीक है। आया समझ में? तो क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम सरकमफेरेंस निकाल लेंगे व्हील का, ठीक है। सबसे पहले क्या निकालेंगे, सरकमफेरेंस निकाल लेंगे, ठीक है। और रेडियस हमें दे के रखी हुई है, मतलब ये जो सर्कुलर व्हील है उसकी रेडियस हमें दे के रखी हुई है क्या, 28 सेंटीमीटर दे के रखी हुई है। तो हम यहाँ पर लिख देंगे radius of the wheel is equal to 28 centimetre, ठीक है। आया समझ में? फिर उसके बाद क्या है, उसके बाद हमें दे के रखा है कि कितना चलना है, 352 मीटर चलना है। क्या बोला है, how many times the wheel of radius must rotate to go 352 metre, ठीक है। तो जब हमें यहाँ पे 352 मीटर दे के रखा है, यहाँ पे सेंटीमीटर दे के रखा है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, या तो सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा या मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम लिख देंगे डिस्टेंस, या डिस्टेंस छोड़िए, हम क्या लिखते हैं कि कितना रोटेट करना है। टू फाइंड, सीधे हम लिख देते हैं to find, to find the times, to find the number of times, to find the number of times a wheel, a wheel must rotate to go 352 metre, ठीक है। ये फाइंड करना है हमें, तो उसके लिए सबसे पहले क्या करना होगा, सबसे पहले हमें सरकमफेरेंस ऑफ अ व्हील निकालना होगा, मतलब सरकमफेरेंस ऑफ अ सर्कल निकालना होगा, ठीक है। आया समझ में? तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर circumference of a wheel find out करेंगे। तो यहाँ पर फॉर्मूला क्या है, two pi r, two multiply by pi की वैल्यू क्या डालनी है, twenty two upon seven, and radius कितनी दे के रखी हुई है, 28, तो यहाँ पर 28 लिख देंगे, ठीक है। अब कैंसिल आउट करेंगे, सेवन वन ज़ा सेवन एंड सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, तो टू ट्वेंटी टू ज़ा फोर्टी फोर होता है, एंड फोर्टी फोर को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या होगा, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, वन कैरी यहाँ पे, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन प्लस वन सेवनटीन, तो वन सेवेंटी सिक्स हमारा आंसर आ रहा है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे वन सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है। तो सरकमफेरेंस ऑफ अ व्हील कितना आया है, वन सेवेंटी सिक्स सेंटीमीटर आया है, ठीक है। अब हमें क्या फाइंड आउट करना है, to find the number of times a wheel must rotate to go 352 metre, हमें ये फाइंड आउट करना है। तो जब हमें ये फाइंड आउट करना है तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले तो हम 352 मीटर को कन्वर्ट कर लेते हैं सेंटीमीटर में, ठीक है। हमें पता है वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, तो 352 मीटर में कितने सेंटीमीटर होंगे? 352 मल्टीप्लाई बाय 100, तो आंसर क्या आएगा? 35200 सेंटीमीटर। ठीक है, ये आ जाएगा। तो अब हमें क्या करना है, हमें 35200 सेंटीमीटर को 176 सेंटीमीटर से डिवाइड कर देना है, फिर जाके क्या आ जाएगा हमारा answer, number of times a wheel must rotate to go 352 metre, जिसे हम क्या बोल रहे हैं, जिसे हमने कन्वर्ट करके बोला है 35200 सेंटीमीटर। मतलब कितने टाइम्स वो व्हील रोटेट करेगा 352 मीटर तक पहुंचने के लिए, या फिर हम बोल सकते हैं 35200 सेंटीमीटर पहुंचने के लिए। क्या करना पड़ेगा, 35200 सेंटीमीटर को हमें 176 सेंटीमीटर जो कि सरकमफेरेंस ऑफ द व्हील है उससे डिवाइड कर देना होगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे, यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, 35200 को हम डिवाइड कर रहे हैं किससे, हम डिवाइड कर रहे हैं 176 से। ठीक है, आया समझ में? तो जब हम कर देंगे डिवाइड तो सबसे पहले हमें करना क्या है, कैंसिल आउट कर देना है इफ़ हो रहा है तो। यहाँ पर क्या आएगा, टू की टेबल से करेंगे, टू एट ज़ा सिक्सटीन एंड वन कैरी जाएगा, टू एट ज़ा सिक्सटीन। यहाँ पे क्या होगा, टू वन ज़ा टू, वन कैरी गया, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, वन कैरी जाएगा, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व एंड यहाँ पे जीरो जीरो। देन अगेन यहाँ पे टू फोर ज़ा एट, टू फोर ज़ा एट एंड यहाँ पे क्या आएगा, टू एट ज़ा सिक्सटीन, वन कैरी जाएगा, टू एट ज़ा सिक्सटीन एंड यहाँ पे जीरो जीरो। ठीक है, अगेन यहाँ पे टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर एंड यहाँ पे टू फोर ज़ा एट, टू फोर ज़ा एट एंड यहाँ पे जीरो जीरो। अगेन कैंसिल आउट हो रहा है, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू एंड यहाँ पे टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर एंड यहाँ पे जीरो जीरो। एंड अगेन यहाँ पे इलेवन वन ज़ा इलेवन एंड इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू एंड यहाँ पे डबल जीरो। ठीक है, आया समझ में? तो हमें फाइंड आउट करना था the number of times a wheel must rotate, तो कितने टाइम्स आ रहा है, 200 टाइम्स। कितने टाइम्स आ रहा है, 200 times a wheel must rotate, wheel must rotate to go 352 metre. 352 metre जाने के लिए व्हील को कितना रोटेट करना पड़ेगा, कितने टाइम्स, तो 200 टाइम्स हमारा आंसर आया है। ठीक है, आया समझ में? बस ऐसे ही हमें कर देना है इस क्वेश्चन को सॉल्व। तो आप जल्दी से इसे नोट डाउन कर लीजिए।
कर लिया आपने नोट डाउन। और वीडियो अच्छी लग रही है तो क्या करना है आपको, इस वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है एंड शेयर कर देना है, ठीक है। अब क्वेश्चन सेवन हमसे क्या बोल रहा है, the minute hand of a circular clock is 15 centimetre long. बोला जा रहा है कि एक सर्कुलर क्लॉक है जिसमें जो मिनट हैंड है, सपोज यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या है, मिनट हैंड है, ठीक है। The minute hand of a circular clock is 15 centimetre long, तो वो क्या है, 15 सेंटीमीटर लॉन्ग है। मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है डिस्टेंस, 15 सेंटीमीटर। हमें दिख रहा है centre to the circumference distance दे के रखा हुआ है, तो मतलब ये क्या है, ये है रेडियस। सर्कल, सर्कल के फॉर्म में अगर हम देखें तो ये क्या है, ये जो मिनट हैंड है वही क्या है, रेडियस है, ठीक है। फिर बोला जा रहा है how far, how far does the tip of the minute hand move in one hour. बोला जा रहा है ये जो टिप है मिनट हैंड की वो एक घंटे में कितनी दूरी तक घूमेगी, ठीक है। आया समझ में? हमें पता है मिनट हैंड जो है वो एक घंटे में पूरा एक राउंड ले लेती है क्लॉक का, है ना। अगर 12 से स्टार्ट हो रही है तो एक घंटे में वापस हमें दिखेगा कि 12 पर ही आके रुक गई है, ठीक है। आया समझ में? मतलब हमसे पूछा जा रहा है कि कितनी दूरी ये जो टिप है मिनट हैंड की लेगी पूरे एक आवर में, ठीक है। तो एक आवर में हमें पता है यहाँ से स्टार्ट होगी तो वापस यहाँ तक आ जाएगी, ठीक है। ये जो टिप है, जो मिनट हैंड है, वो यहाँ से स्टार्ट होके पूरा एक सर्कल ले लेगी, ठीक है। मतलब बेसिकली हमें क्या फाइंड आउट करना है, सरकमफेरेंस फाइंड आउट करना है, क्योंकि इस टिप का बोला गया है यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, ये जो मिनट हैंड है एंड एंड भी यहाँ पे हो रहा है, मतलब पूरा एक सर्कल ले रही है वन आवर में, वन आवर में पूरा एक सर्कल ले रही है, मतलब बेसिकली हमें फाइंड आउट करना है सरकमफेरेंस, ठीक है। आया समझ में? तो यहाँ पर हम लिख देंगे the minute hand, the minute hand of a circular clock is equal to, किसके इक्वल है, रेडियस ऑफ द सर्कल, ठीक है, जो कि कितना है, कितना दे के रखा है, 15 सेंटीमीटर, ठीक है। इतना आया समझ में। अब यहाँ पे बोला जा रहा है how far does the tip of the minute hand move in one hour, तो यहाँ पर हम लिख देंगे to find how far the tip of the, the tip of the the tip of the minute hand move in one hour, तो उसमें क्या करना पड़ेगा, we have to find, we have to find the circumference of a circular clock. अगर हमें ये फाइंड आउट करना है कि ये जो मिनट हैंड है वो कितना डिस्टेंस कवर करेगी एक आवर में, तो हमें क्या फाइंड आउट करना पड़ेगा, circumference of a circular clock find out करना पड़ेगा। ठीक है, इतना आया समझ में? तो अब हम क्या करेंगे, फाइंड आउट कर लेंगे circumference of a circular clock is equal to 2 pi r। ठीक है, 2 पाई आर, पाई की वैल्यू क्या है, पाई की वैल्यू 3.14 दे के रखी हुई है एंड रेडियस क्या हो जाएगी, रेडियस हो जाएगी 15। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब हम डेसिमल रिमूव कर देंगे। ठीक है, 2 मल्टीप्लाई बाय 314 होगा डिवाइडेड बाय 100 हो जाएगा। क्यों ऐसा, क्योंकि डेसिमल के बाद दो डिजिट्स हैं, यहाँ पे दो जीरो लग जाएंगे ना आगे वन लग जाएगा एंड मल्टीप्लाई बाय 15 हो जाएगा। ठीक है, इतना आया समझ में। अब क्या करना है, 15 टू हमें पता है 30 होता है, 30 को हम 314 से मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, 0 0 0 आ जाएगा सबसे पहले एंड देन थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, टू यहाँ पे वन कैरी, यहाँ पे थ्री वन ज़ा थ्री प्लस वन फोर एंड थ्री थ्री ज़ा नाइन। यहाँ पर 0, यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 4 है, यहाँ पे 9 है, तो आंसर क्या आ रहा है, आंसर आ रहा है 9420। क्या आ रहा है आंसर यहाँ पे, 9420 डिवाइडेड बाय क्या आ जाएगा, 100 आ जाएगा। 0 से 0 कैंसिल आउट हो जाएगा। देन हमें डिनोमिनेटर में एक 0 दिख रहा है, तो अब हम क्या करेंगे, न्यूमरेटर में एंड से काउंट करते हुए, यहाँ पर एंड क्या होगा, सबसे पहले तो 942 आ रहा है डिवाइडेड बाय 10 आ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर एंड 2 से स्टार्ट होगा, 2 से स्टार्ट करते हुए मतलब एंड से स्टार्ट करते हुए न्यूमरेटर में एक डिजिट के पहले क्या लग जाएगा, डेसिमल, मतलब 94.2 यहाँ पर आ जाएगा आंसर। एंड साथ में क्या लग जाएगा, साथ में सेंटीमीटर लग जाएगा। ठीक है, आया समझ में? इसका मतलब क्या है, circumference of a circular clock कितना आया है, 94.2 सेंटीमीटर, जिसका मतलब क्या है, ये जो मिनट हैंड है वो कितना, अ, कितना डिस्टेंस कवर करेगी या कितना, अ, फार चलेगी, मतलब कितनी दूरी तक चलेगी, तो हमें पता चल गया है 94.2 सेंटीमीटर तक वो चल सकती है। ठीक है, आया समझ में? वो भी एक घंटे में। ठीक है, इतना आ गया समझ में आया है तो आप जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए।
कर लिया आपने नोट डाउन? तो यहाँ पे होती है हमारी वीडियो कंप्लीट। एक्सरसाइज 9.2 हमने पूरे तरीके से कंप्लीट कर लिए हैं, जिसमें क्वेश्चन फर्स्ट टू क्वेश्चन 17 तक हमें क्वेश्चंस दे के रखे थे। हर एक क्वेश्चन को हमने सॉल्व किया है। तीन पार्ट्स में मैंने आपको समझाया था। पहली वीडियो एंड दूसरी वीडियो ऑलरेडी मतलब प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी, अगर आपने वो नहीं देखी है तो सबसे पहले आपको वो देखना है एंड देन फिर आना है थर्ड वीडियो पर, ठीक है, जिसमें हमने क्या किया, क्वेश्चन थर्टीन टू क्वेश्चन सेवनटीन सॉल्व किए, ठीक है। आ गया समझ में? एंड ये वीडियो अच्छी लगी एंड समझ आई है तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर करना है एंड देन फिर जाना है यूट्यूब चैनल पर एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब। ये रही हमारी एप्लीकेशन, ये रही हमारी वेबसाइट एंड ये रहे हमारे टॉप कोर्सेज जो आपको प्रोवाइड कराते हैं free of cost quality education. E books and E notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एंड ये रहे हमारे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp, Twitter, आप इन पे भी जाके विजिट कर सकते हैं एंड कर सकते हैं Magnet Brains को फॉलो। अब इससे नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको क्या पढ़ाने वाली हूँ ये जानने के लिए करना क्या होगा, यूट्यूब चैनल पर जाके कर देना होगा Magnet Brains को subscribe. Thank you so much.